हेलो एवरीवन, आज के इस video में मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप कैसे आपके किसी भी फ़ोन में fingerprint लॉक लगा सकते हो। तो अगर आपको भी जानना होगा कि आप कैसे आपके फ़ोन में fingerprint लॉक लगाओगे तो चलिए आज के इस कमाल की video को स्टार्ट करते हैं। सो गाइस देखो, अगर आपको ये जानना होगा ना कि आप कैसे आपके फ़ोन में fingerprint लॉक लगाओगे तो बहुत सिंपल है। इसके लिए आपको यहाँ पर क्या करना है, इसके लिए आपको सबसे पहले तो आपका जो भी फ़ोन का सेटिंग का ऐप है ना, इसे ओपन कर देना है। तो आपका जो भी फ़ोन होगा उसमें सेटिंग का ऐप होगा कुछ इस तरीके का। आपको आपके फ़ोन की सेटिंग के ऐप को ओपन कर देना है। जैसे आप आपके फ़ोन की सेटिंग के ऐप को ओपन करोगे तो अभी आप यहाँ पर देख सकते हो कि अभी आपको कुछ इतने सारे ऑप्शंस दिखाई दे रहे होंगे। तो अभी आपको यहाँ पर क्या करना है, सबसे पहले तो आपको नीचे की तरफ ऐसे स्क्रॉल करना है। जैसे आप नीचे की तरफ स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन को ढूंढ लेना होगा जिसका नेम होगा सिक्योरिटी। तो आप देख सकते हो कुछ इस तरीके का ऑप्शन होगा सिक्योरिटी वाला। तो आपको सिंपली जो सिक्योरिटी वाला ऑप्शन है इसे ढूंढ लेना है। और हो सकता है कि आपकी कुछ कुछ फ़ोन में यहाँ पर जो है सिक्योरिटी ना लिखा हो तो उन फ़ोन में यहाँ पर लिखा होगा पासवर्ड एंड सिक्योरिटी। या फिर हो सकता है कि आपके फ़ोन में यहाँ पर लॉक स्क्रीन लिखा हो तो कुछ इस तरीके से लॉक स्क्रीन भी लिखा हो सकता है। तो आपको देख लेना है कि क्या आपके फ़ोन में लिखा है। और हाँ, अगर आपको फिर भी नहीं मिल रहा है ये वाला ऑप्शन तो फिर आपको आना है डायरेक्टली सेटिंग में सर्च कर देना है लॉक स्क्रीन, या फिर आप सिक्योरिटी भी सर्च कर सकते हो। तो ये वाला ऑप्शन जो है वो ओपन हो जाएगा। अब जैसे आप सिक्योरिटी के ऑप्शन को ओपन करते हो तो अब आपको कुछ ऐसा ऑप्शन दिखाई देगा। अब आप देख सकते हो यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है सिक्योरिटी अपडेट और ये सारे ऑप्शन। तो आपको नीचे की तरफ आना है और यहाँ पर बस आपको एक ऑप्शन को ढूंढ लेना है जिसका नेम होगा fingerprint. तो ये आप देख सकते हो fingerprint का ऑप्शन हमें दिखाई दे रहा है। लेकिन अगर आपको कोई भी fingerprint लॉक को लगाना है तो इससे पहले आपके फ़ोन में कोई ना कोई स्क्रीन लॉक होना चाहिए। तो अगर हम इस पर भी क्लिक करेंगे ना तो भी हमें पहले स्क्रीन लॉक सेट करना होगा। तो हम इस पर क्लिक कर देते हैं। fingerprint पे क्लिक करने के बाद आपको ऐसा ऑप्शन दिखाई देगा। तो अभी आपको दिखाई देगा कि आपको fingerprint के साथ पासवर्ड रखना है, पिन रखना है या फिर पैटर्न लॉक रखना है। आपको जो भी रखना होगा आपको उस पर क्लिक कर देना है। तो हमने fingerprint विथ पिन कर दिया है, तो अभी हमें पिन लॉक सेट करना होगा। अब आपको जितने भी डिजिट का पिन लॉक सेट करना है वो आप कर सकते हो। अभी हम वन टू थ्री फोर लगा देते हैं, नेक्स्ट पे क्लिक कर देते हैं और फिर एक बार आपको वही पासवर्ड को एंटर कर देना और कंफर्म कर देना है, जिससे कि आपका जो पिन लॉक है ना वो लग जाएगा। तो आप देख सकते हो अभी हमारा पिन लॉक लग चुका है। अभी आपको ऐसा ऑप्शन दिखाई देगा शो ऑल नोटिफिकेशन कंटेंट। तो आपको अगर दिखाई दे रहा है ये तीन ऑप्शन। तो इसमें से आपको क्या नोटिफिकेशन दिखानी है जब आपका फ़ोन लॉक हो या फिर आपको नहीं दिखानी, तो ये सब कुछ आपको सिलेक्ट कर देना है और डन कर देना है। तो अभी फाइनली आपको यहाँ पर कुछ ऐसा ऑप्शन दिखाई देगा सेट अप fingerprint. तो अभी आपको यहाँ पर क्या करना है, देखो अभी आपको आपके फ़ोन में जहां पर भी fingerprint सेंसर होगा ना उस हिसाब से आपको यहाँ पर एनिमेशन दिखाई देगा। अभी हमें क्या दिखाई दे रहा है आप देख सकते हो। अभी हमें दिखाई दे रहा है कि ये अंगूठा जो है स्क्रीन पे ही रख रहा है। तो इसका मतलब है कि अभी हमारे इस वाले फ़ोन में जो है fingerprint स्क्रीन लॉक है, मतलब कि स्क्रीन पे ही fingerprint लॉक है। अब हो सकता है कि कुछ कुछ फ़ोन में जो है ना आपका जो fingerprint सेंसर है वो यहाँ पर साइड में होगा, ये आप देख सकते हो, इस वाले फ़ोन में साइड में fingerprint सेंसर है। और हो सकता है कि अगर आपका फ़ोन बहुत पुराना है तो फिर आपके फ़ोन में पीछे की तरफ fingerprint सेंसर होगा कुछ इस तरीके से, तो फिर उस हिसाब से आपको एनिमेशन दिखाई देगा। अब आपको स्टार्ट एनरोलमेंट पे क्लिक करना है और जहां पर भी आपके फ़ोन में fingerprint सेंसर है वहां पर आपको आपका अंगूठा रख देना है। तो आप देख सकते हो मेरे फ़ोन में यहाँ पर है, तो हम यहाँ पर ऐसे अंगूठा रख देते हैं और ऊपर की तरफ आपको fingerprint दिखाई दे रही होगी। तो ये जब तक ये जो fingerprint है ये पूरी नहीं आ जाती तब तक आपको ऐसे आपका फिंगर रखना है, हटाना है, रखना है, हटाना है, तो इससे आपकी जो fingerprint है वो सेंस हो जाएगी। आप देख सकते हो कुछ इस तरीके से आपको आपका fingerprint जो है वो सेंस कर देना है और ये भी थोड़ा ही बाकी है। जैसे ही ये फुल हो जाता है तो आपको ऐसा ऑप्शन दिखाई देगा। अभी आपको डन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप डन पे क्लिक कर दोगे तो अभी आप यहाँ पर देख सकते हो कि अभी हमारे फ़ोन में fingerprint लॉक लग चुका है। अभी अगर आपको कोई और भी fingerprint को ऐड करना होगा तो देखो अभी हो सकता है कि आपको यहाँ पर ये लेफ्ट हैंड का भी fingerprint ऐड करना हो तो आप ऐड फिंगर पे क्लिक कर सकते हो, या फिर अगर आपको आपके किसी दोस्त का fingerprint लगाना है या फिर आपके फैमिली मेम्बर का किसी का fingerprint लगाना है तो आप ऐड fingerprint पे क्लिक करके चार से पाँच fingerprint को लगा सकते हो। अभी हम बैक कर देते हैं। तो अब हम जैसे ही अपने फ़ोन को लॉक करके ओपन करेंगे तो सबसे पहले तो हमें यहाँ पर fingerprint देना होगा और उसके बाद में हमारा जो फ़ोन है वो अनलॉक हो जाएगा। तो कुछ इस तरीके से आप आपके किसी भी फ़ोन में fingerprint लॉक लगा सकते हो। अगर आपको ये video इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो video को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Video देखने के लिए आपका धन्यवाद। Thank you so much.